दोस्तों नमस्कार, सब भाइयों का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Vedic Panchgavya पे। दोस्तों आज मैं लेके आया हूँ आपके लिए बहुत ही शानदार वीडियो। ये central cattle breeding farm Tharparkar breeding centre है और ये सूरत सूरतगढ़ राजस्थान में मौजूद है, डिस्ट्रिक्ट श्री गंगानगर में। और दोस्तों ये भारत सरकार द्वारा ऑर्गेनाइज फार्म है। पिछले ये उन्नीस सौ सतासठ से फार्म चालू हुआ था और अब प्योर थारपारकर ब्रीड की ब्रीडिंग का काम चल रहा है। दोस्तों ये मेन गेट है फार्म का, केंद्रीय पशु केंद्रीय पशु प्रजनन प्रक्षेत्र Suratgarh, central cattle breeding farm Suratgarh का ये मेन गेट है। चलिए दोस्तों अंदर चलते हैं और आज आपको दिखाऊंगा शानदार वीडियो। दोस्तों ये डायरेक्टर साहब का ऑफिस है। आप देख रहे आप देख रहे हैं कि इसमें राइट हैंड की तरफ जो ऑफिस है, बिल्डिंग है, वो डायरेक्टर साहब की बिल्डिंग है, जहाँ CCBF के डॉक्टर संतोष मेनन जी डायरेक्टर हैं, वहाँ पे बैठते हैं और ये सारा फार्म उनकी देखरेख में चल रहा है। दोस्तों यहाँ पे प्योर थारपारकर नस्ल की गायें, बछड़ियाँ और बछड़े, नंदी, ये सब यहाँ पे अवेलेबल हैं। तो सेल के लिए भी अवेलेबल रहती हैं। बछड़े वगैरह तो कभी भी आप लेके जा सकते हैं, लेकिन जो बछड़ियाँ हैं और गायें हैं वो साल में दो बार ऑक्शन करते हैं। दोस्तों ये एक शेड है। यहाँ पे जो छोटे बच्चे हैं, जो करीब चार तीन चार महीने से बड़े बच्चे हैं, इसमें बछड़े और बछड़ियाँ दोनों दोनों रखे हुए हैं। जो गायें अभी मिल्किंग में हैं उनके बच्चों को ये अलग रखते हैं। और आप देख रहे हैं कि ये किस तरह से इन्होंने मैनेजमेंट किया हुआ है। इनकी जो खाने की खुरली बनाई हुई है उसके साथ में एक ऊपर पाइप लगाया हुआ है, जिससे कि आराम से ये सारे बच्चे लाइन में लगा के खा सकें। और फर्श इन्होंने बिल्कुल पक्का रखा हुआ है यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे साफ़ सफाई के लिए कर्मचारी कम हैं, तो कच्चे में क्या है कि कीचड़ वगैरह हो जाता है, तो इसलिए इन्होंने ये सारा फर्श पक्का रखा हुआ है। और बच्चे बहुत शानदार ब्रीड के हैं। दोस्तों इसके साथ में जो आप बाड़ा देख रहे हैं, ये छोटे बच्चों का बाड़ा है, जो नवजात शिशु से लेकर और करीब तीन महीने चार महीने तक के जो बच्चे रखे गए हैं, ये यहाँ पे बच्चे रखे हुए हैं। दोस्तों इसमें आप देखेंगे कि सारे बच्चे बिल्कुल पक्के फर्श पे रहते हैं और साफ़ सफाई का अच्छा विशेष ध्यान है। खाने पीने का, पानी पीने की पूरी व्यवस्था है और खाने के लिए इन्होंने दोनों तरफ से खुली बनाई हुई है। दोस्तों अब आगे की वीडियो और चालू करते हैं। इसमें आप देख पाएंगे कि दोनों तरफ जो बाड़े बने हुए हैं, एक तरफ छोटे बच्चे हैं, दूसरी तरफ थोड़े बड़े बच्चे हैं। और दोस्तों जो भी भाई बछड़े खरीदना चाहते हैं वो इन बछड़ों में से सिलेक्ट कर सकते हैं, या थोड़े और भी दूसरी तरफ बड़े बच्चे बछड़े हैं वहाँ से भी सिलेक्ट कर सकते हैं। अब आप देखेंगे कि इनको हरा चारा डाला हुआ है और कैसे मज़े से हरा चारा खा रहे हैं बछड़े। थोड़ा सा केयर कम है यहाँ पे, लेकिन ब्रीड बहुत शानदार है। और कोई भाई अगर अपने अपने घर पे ले जाके बछड़े को तैयार करना चाहे तो इतनी छोटे एज के बछड़े को वो ले जा सकता है। यहाँ पे चार महीने के एज के ऊपर के बच्चे को वो ले जा सकते हैं।
लेकिन जो फर्स्ट मिल्किंग वाली काव है, जिसका कोई रिकॉर्ड नहीं है, पहली बार जो बच्चा दिया है, उसके बछड़े को वो वो देते नहीं है जब तक उसकी मिल्किंग, उसकी मदर ड्राई नहीं हो जाती, क्योंकि उसका मिल्क रिकॉर्ड जब तक नहीं बनेगा तब तक वो बछड़े को देते नहीं है। दोस्तों, आप देख पा रहे हैं कि बछड़े कैसे लाइन में लगा के खा रहे हैं। इसमें बछड़ी और बछड़े दोनों ही शामिल रहते हैं। हरा चारा इनको दिया जा रहा है, हरा चारा खा के, और दूसरी तरफ इनकी जो बिल्कुल सामने वाइट वाली जो दीवार चमक रही है, वहाँ पे उनकी खुरली बनी हुई है, पानी पीने की खुरली है, और उधर पानी पीते हैं और इस तरफ एक तरफ ये खाते हैं। दोस्तों, अब आगे चलते हैं, आपको दिखाऊंगा कि ये अंदर का डेयरी फार्म कैसा है और आप देख पाएंगे कि वहाँ की गायें गायें कैसी हैं और डॉक्टर साहब का भी मैं आपको इंटरव्यू दिखाऊंगा। और दोस्तों, जो भाई नए हैं वो सब्सक्राइब कर लें चैनल को, लाइक करें और शेयर करें। दोस्तों, अब हम पहुंच गए हैं गायों के साइड में। दोस्तों, आप जब आप देख पा रहे हैं गायों गायें यहाँ पे प्योर थारपारकर नस्ल की गायें हैं। ये सारी के सारी मिल्किंग वाली काव हैं और इसमें दोनों तरफ खुली बनी हुई है, एक खुली साइड में दीवार के पे और एक बिल्कुल बीचों बीच है। दोस्तों, यहाँ पे जो पानी पिलाया जाता है गाय माता को, वो चूना डाल के रखते हैं ताकि उनको भरपूर मात्रा में कैल्शियम मिल सके। और चूना इसलिए भी डालते हैं क्योंकि उसमें कोई काई वगैरह नहीं लगती और मच्छर और मक्खी मच्छर अंडे नहीं देते उसमें। ये एक चूने में खासियत होती है। आप जब भी अपने घरों में पशुओं को पानी पिलाएं तो ऐसे खुरली में अंदर चूना चूने की पुताई कर दें और नीचे चूना डाल दें थोड़ा, ताकि पशुओं को आराम से कैल्शियम की पूर्ति हो सके। दोस्तों, आप देख पाएंगे कितनी शानदार गौ माता है यहाँ पे, और सारी के सारी दोनों तरफ ये बीच में खुली बनी हुई है, पूरा खुला है और दोनों तरफ गाय आराम से ये अपना हरा चारा खा रही हैं, जो कि एक बहुत अच्छी व्यवस्था बनाई हुई है फार्म पे। बस यहाँ पे थोड़ा सा लेबर की कमी के कारण थोड़ा सा साफ सफाई प्रॉपर नहीं हो पाती है। वही सरकारी फार्म है, बाकी और कोई कमी नहीं है। बाकी गाय ब्रीड बहुत शानदार है, क्योंकि अब तक की जो ये जो ब्रीड है पूरे भारत में इतनी शानदार ब्रीड किसी फार्म पे देखने को नहीं मिलती। दोस्तों, ये सामने एक मिल्किंग मिल्किंग का इनका एक शेड है जहाँ पे दूध जहाँ पे गाय का दूध दूध निकाला जाता है और ये बिल्कुल साफ सफाई।
Central Cattle Breeding Farm Suratgarh उन्नीस सौ सड़सठ में 1967 में एस्टैब्लिश हुआ है। 50 साल की उसकी जो जर्नी में हमने जो है इस पर्टिकुलर ब्रीड थारपारकर जो राजस्थान के जैसलमेर, बाड़मेर और जैसलमेर और बीकानेर एरिया में जो मिलते हैं, जो मैक्सिमम मिलते हैं, थारपारकर ब्रीड ऑफ कैटल की जो है इनकी ब्रीडिंग, अपग्रेडेशन और ये सब कुछ कर लेते हैं। और उसमें उसके तहत हमारे पास अभी आज के डेट में हमारे पास कुछ ऐसी गाय है जो दिन, पूरे दिन में 24 लीटर तक दूध देती है। इसको पॉसिबल तभी हुआ है जब हम लोग इसकी सेलेक्टिव ब्रीडिंग और प्रोपगेशन करने की वजह से। हमारे पास हमारे टारगेट ये होता है कि हमारे पास बछड़े पैदा होता है, उन बछड़ों को गौशाला में ब्रीडर्स के लिए और फार्मर्स के लिए और सेमेन स्टेशन के लिए बुक वैल्यू के ऊपर बछड़े बेचना हमारे टारगेट में एक हो जाता है, जिसके हमारे अभी तक पूरे उसमें 1500 के आसपास बछड़े हम लोग पूरे भारतवर्ष के अलग अलग स्टेटों में डिस्ट्रीब्यूट कर चुके हैं। और बच्चियों के लिए और गाय के लिए हमारी नीलामी होती है साल में दो बार, जिसमें उसके भारत के विविध स्टेटों में से बहुत अच्छे ऐसे इंटरेस्टेड फार्मर्स और ब्रीडर्स पार्टिसिपेट कर लेते हैं और हमारी अच्छी रिस्पॉन्स हमें मिलते हैं आज की डेट तक। Thank you.
दोस्तों, ये मिल्किंग शेड है। यहाँ पे शाम, सुबह और शाम गाय को ला के और दूध निकाला जाता है और, और फिर बाद में फिर दूध निकालने के बाद गाय को वापस से खुले में छोड़ दिया जाता है, जो उनका खुला शेड है। दोस्तों, आप देखेंगे इसमें सारी गौ माताएँ बहुत ही शानदार ज़बरदस्त कदकाठी की गायें हैं, प्योर ब्रीड है। पूरे भारत में ऐसी ब्रीड कहीं और कहीं नहीं मिलती और दूर दूर से लोग गाय माता को खरीदने के लिए आते हैं। सिर्फ ऑक्शन में ही गाय माता को यहाँ से आप ले जा सकते हैं बोली लगा के, जो कि इस बार में 19, 20 और 21 फरवरी को हुई थी। ये हर छः महीने बाद बोली होती है, तो आप सब भाई पार्टिसिपेट कर सकते हैं। दोस्तों, ये गौ माता भी हमने खरीदी थी अठहत्तर बारह और भी कई कई गौ माता हमने ली हैं। अब देखें ये जो उनका पक्का सेट है, यहाँ पे पूरा डेली धोया, डेली धुलाई होती है, गोबर उठाया, साथ साथ गोबर उठा लिया जाता है। और जो ब्रीड है वो आराम से यहाँ पे मिल्किंग के लिए ये इन्होंने इस हिसाब से डिज़ाइन किया गया है कि ये पीछे एक जो नाली बनी हुई है, यहाँ पे गोबर गोमूत्र डलता है और पानी के थ्रू ये इसको डेली वॉश कर देते हैं ताकि सफाई अच्छे अच्छे हो उसके। और गाय को यहाँ पे जो खुली बनी हुई है इसमें ये फीड डाल देते हैं। फीड फीड डाल के ये आराम से ये यहाँ पे गायें फीड खाती रहती हैं और मिल्किंग होती रहती है। दोस्तों, इसमें इस साइड में ये खासियत मैं बताना चाहूँगा यहाँ पे गाय माता की कि बिना बच्चे के ये गाय दूध देती है। इन गायों को किसी भी गाय के नीचे कोई भी बच्चा नहीं नहीं लगा जाता। ये थोड़ा सिस्टम फार्म की थोड़ी सी कमी मैं मानता हूँ इसमें कि गाय को बच्चे का प्यार मिलना चाहिए और बच्चे को गाय माता का प्यार मिलना चाहिए। बट यहाँ पे सिस्टम थोड़ा सा ये बनाया हुआ है कि भी बिना बच्चे के ये ये गाय माता दूध देती रहे। और हमने मैंने पर्सनली डायरेक्टर साहब को भी बोला है कि आप कम से कम कुछ गायें एक पायलट प्रोजेक्ट में रखिए कि जिनका बच्चे का दूध आप गाय का दूध उसके बच्चे को पिलाया जाए साथ में डाइट थन से, और फिर उसकी आप ग्रोथ देखिए, गाय भी, गाय दूध भी ज़्यादा देगी, मैस्टाइटिस थनैला रोग भी नहीं होगा और बछड़े की और बछड़ी की सेहत भी अच्छी बनेगी। तो इस बार उन्होंने शायद प्रपोजल भेजा है मिनिस्ट्री में, तो मे बी अगले छः महीने में या साल में ये प्रपोजल एक्सेप्ट होके और ये स्टार्ट हो जाएगा यहाँ पे। दोस्तों, यहाँ पे जो गौमाता है वो करीब करीब मान के चलो 10-12 लीटर दूध से लेकर और 24-25 लीटर तक ये दूध देती हैं डेली का। कुछ गौमाता बहुत ही शानदार हाई मिल्क यील्ड की हैं और उनके बछड़े तो मैं ऐसा मानता हूँ कि उनके बछड़े तो रुकते ही नहीं है, तुरंत ले जाते हैं लोग बाग। तो अब तो आप अगर किसी भी भाई को यहाँ से बछड़े चाहिए तो अच्छी गौ माता का आप रिकॉर्ड देखिए, पूरी पेडिग्री का मिलेगी और आप बछड़े लेके जा सकते हैं अपने फार्म के लिए। दोस्तों, जो भाई गौ माता लेना चाहते हैं हमारे से भी तो ये ऊपर स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। हम लोग भी अवेलेबल करा देते हैं दोस्तों। धन्यवाद दोस्तों।